कहाने के सुपराद में हमें दो पुलिस बले दिखा जा जा जो कि अपने गाड़े पर बैट कर खाना खा रहे थे तब ही उन मेंसे एक अफिसर फ्रेंक जब गाड़ी से बाहर निकलती है और नदी के ओर देखता है तब ही उसे एक आदमी नजर आती है जो कि एक लड़की को जबरदस्ती पगड़ के ले जा रहा था और उसके पास एक धार धार हतिया था जिससे उसका गाला करने वाला था ये देख फ्रेंक उस आदमी पर गान दंग देता है और उससे कहता है वो उस लड़की को ना मारे इस पर वो आदमी कहता है कि इससे भी पता नहीं कि यह लड़की क्या चीज है इसलिए वो जो भी है उसका मरना बहुत जरूरी है एक-एकर वो आदमी जैसे ही लड़की की सरको धर से अलग करने वाला होता है तब ही फ्रेंक उसे सूट कर देता है और वो आदमी नीचे गिर जाता है और फ्रेंक उसे चेक करने जाता है तब ही वो आदमी उड़ता है और फ्रेंक को पकड़ कर जैनिफर कहता है इसके बाद उसकी मौत हो जाती है तब ही फ्रेंक का साथी वा आती है और उससे पुछता है उसने ये क्या किया इस पर फ्रेंक उसे बताती है कि ओ आदमी उस मासुम लड़की को मानना चाता था इसलिए मुझे ना चाते हुए भी उस आदमी को मानना पड़ा साथ ही फ्रैंक देखता है कि ये लड़की काफी डड़े हुई थे इसलिए फ्रैंक उसे उठाता है और जब उस लड़की की सकल देखता है तो वो काफी ड़ जाता है क्योंकि उसका सकल काफी अजिब थे साथ ही फ्रैंक उसके हाथ में बनी रसी को खोड़ने जाता है तब ही उस लड़की की नाखुन उसके हाथ में लग जाती है जिसे उसके हाथ में स्क्रैच आ जाती है और वो लड़की भी काफी डड़ी हुई होती है इसके बाद वो फ्रैंक को गाले लगा लेती है और फ्रैं प्रेंक से बताता है कि वो आदमी होमलेस था नेकल पेले वो एक विजनेसमें हुआ करता था और किसी करन के वज़़े से उसका विजनेस बंद हो गई इसके बाद फ्रेंक वहाँ जेनिफर को देखता है जिसे पूछताच के लिए ओह बुलाया गा था जेनिफर फ्रेंक को द उसका काम है इसलिए इसके बारे में ज्यादा ना सोचे और तब ही वह अपर उनका बेटा आती है और खाना लेकर चुप-चपव से चली जाती है इसके बाद फ्रैंक वह स्रूम बढ़ जाती है अपने घाओ को साफ करने के लिए और जब वह सोने के लिए बैट रूम बढ़ तब वो जैनिफर के बाड़ में ही सुच रहा था जिस बज़ा से वह आज जाने में ही अपने बीबी को हर्ट कर देता है जिसे उसका बीबी काफी डर जाती है और उस पर चिलाने लगती है और अगले दिन फ्रैंक अपने कली के पस जाता है और उसे जैनिफर की फाइल मां जाले लगा लेती है इस पर फ्रैंक को उस लड़की पर काफी दाया आने लगती है और उस फैसला करती है कि वो उसको साहती रहेगा ता Farm रख सके और वो हस्पिटल से उससे अपने घर ले आती है ओँस बारे में अपने बीबी को बताने जाता है निकलो सो गई थे इसके ब जिस पर फ्रैंक जेनिफर को कहता है अब उसे सो जाना चाहिए और खुद भी सोने के लिए चले जाता है और रात को जेनिफर की आखे खुलती है और उसे एक बिली की आवाज सुनाई दे रही थी जिसे देख ओ बिली का पीछा करती है और उसे डड़ा कर भागा देती है भी फ्रैंक की बीवी उड़ती है और उसका जीब सा चेहरे देकर काफी डर जाती है वो जोड से चिलाती है जिसे फ्रैंक का बेटा भी ओह आ जाती है और जेनिफर के चेहरे देकर वो भी डर जाती है और फ्रैंक अपने बीवी को सांथ कराती है और कहता है इस लड़की की इस दुनिया में कोई नहीं है इसलिए वो उस लड़की की मदद करना चाता था और वो उसे अपने घर ले आया इस पर फ्रैंक की बीबी उसे कहती है कि इस लड़की को इसके घर से तुरांत बाहर निकल दे इसके बाद जेनिफर उसकी बीबी को किस करती है ईससे ओ बोलना बंद कर देती है अब अगले दिन फ्रैंक जेनिफर को लेकर उसके रहने के लिए घर दूरने चाथी है लेकीन उसे जेनिफर पर काफी द़ाय आ रहे थे और उससे अकेला छोड़ना नहीं चाता था और वो उसे कहता है उसे छोड़ना तो नहीं चाला फिर भी उसे जाना होगा क्योंकि उसकी बीवी चाहती वो उनके साथ नहीं रहे ये सुनकर जैनिफर फ्रैंक की हाथ पकड़ती है और उसे सीनिवर लगा लेती है पहले तो फ्रैंक उसे माना करती है फिर भी जब दर्सती जेनिफर उसके साथ इंटिमेट हो जाती है जिससे फ्रैंक को उसके उपर और प्यार आ जाती है और रात को जेनिफर को बापस घर ले आती है ये देखकर उसका वीबी उसे कहती है वो उसे दुबरा क्यों घर ले आया जब ओ देखती है कि जैनिफर ने उस बिल्ले को मार दिया है और उसका मास्क खा रहे थे ये देखकर उसका बीबी काफी डर जाती है और यहाँ से चली जाती है फ्रैंक जैनिफर को इस करने में के लिए काफी डरती है जैनिफर काफी सहम जाती है और ये देखकर फ्रैंक को उस पर काफी दया आ जाती है और वो उसे माप कर देता है रात को फ्रैंक जब सो रहा होता है तब जैनिफर उसके रूम में आती है और फ्रैंक के साथ इंटिमेट हो जाती है अगले दिन एमी अपने घर के बाहर खेल रही होती है तब ही जैनिफर उसे मिलना आती है एमी उसका चाहरा देखकर काफी हसती है और उसे पूछती है आखिरो कौन है जैनिफर उसकी तरह घुर दिया और उसे अपने साथ ले जाती है अब रात को फ्रैंक का बार में होता है और खूब ड्रिंक करती है किकि उसका बीबी उसे छोड़कर चल गए थे जब वो घार पर आती है और जैनिफर का धूड़ती है तब है उसे बेस्मेंट से कुछ आवा जाती है जब वो आजागर देखता है जैनिफर ने एमी को मार दिया है और उसका मास्ट खा रहे थे ये देखकर फ्यांको को काफी गुस्टा आती है और उसे मारने लगती है और उसे गला दबा कर मारने की कोसिस करती है लेकिन वो उसे मार नहीं सकता था किसी लिए अगले दिन वो एक सरकस में जाती है जहां वो सरकस की मालिक से मिलती है और जेनिफर को रखने की सुधा करती है अब वो रात को सरकस की मालिक को घर के चावी देता है और उससे कहता है वो लड़की उसकी घर पर बंध है वो रात को चुपके से आए और उस लड़की को उठा कर लेकर चले जाए ब्रैंग जब जिसे जेनिफर ने बेरे में से मार दिया था और उसे खाया भी था ये देख फ्रैंक काफी हैरान हो जाती और वो उस अदमी के लास को एक जगा ले जाकर कार देता है अब अगले दिन जेनिफर को फ्रैंक काफी दूर ले जा रहा था ताकि ओ इनसानों को मार ना सके इसलिए फ्रैंक जेनिफर को एक कैविन में ले आती है जो की जंगलों की बीचो बीच था वो जेनिफर को कहता है कि वो आप से एही रहेगी तो ओ यहार रहने के आदर डाल ले अब फ्रैंक बताता है कि पासी में एक टाउन है इसलिए वो जाब ढूरने के लिए जाएगी इसलिए वो उसे छोड़ कर ना जाए फ्रैंक एक स्टोर में जाती है जहाँ एक आदमी की जरूरत वो ओह की मालकिन से बात करती है और दुकान की मालकिन कहता है उसे एक सबसभाई करने बार ले आतमी जाए और फ्रैंक कहता है वो इसके लिए तयार है अब ओ लेडियों उसको जाब पर रख लेता है और फ्रैंक को आपर काम करना सुरू कर साथ ही फ्रैंक साम को खाने पीने के लिए समन ले आती है अब ओ अपने कैबिन पर जाता है जहाँ ओ जैनिफर को देखता है जो कि उसी कैबिन में थी अगले दिन फ्रैंक जब काम पर होता है वह कि मालकिन का बेटा अपने मा से इज़ाज़त मांग रहे थे अपने दोस्तों के साथ बाहर जाने के लिए लेकिन उसकी मा उसे कहती है इस टोर में बहुत कम बढ़ी है पेले वह कम कर ले ये देखकर फ्रैंक उसे कहती है कि वह उस लड़की को जाने दे मैं उसका सारा कम कर दूँगी ये सुनकर स्मालकिन का बेटा काफ़ी खुसा जाती है प्यार अपने दोस्तों के साथ निकल जाती है अब फ्रैंक जब उस औरत की साथ काम कर रहा होता है जहाँ जैनिफर चुपके से आकर फ्रैंक को देख रहे थे और उन दोनों को साथ में देखकर काफ़ी जैलसी फील होती है और वह आसे चले जाती है अब वह मालकिन फ्रैंक को पूछती है कि आखर वह कहा रहती है इस पर फ्रैंक कहती है कि मैं जंगल के एक क्याबिन में अपने बेटी के साथ रहता हूँ अब यहाँ फ्रैंक जूट इसलिए बोलती है ताकि उसका इमेज डाउन ना हो सके और वह लेडी का लड़का पार्टी में अपने दोस्तों के साथ होता है और जब वह टॉलेट करने के लिए जंगल के अंदर जाती है तो उसे एक लड़की नजर आती है जो कि उसे अपने पीछे बुल रहे थे और जब वह मूर का देखती है कि तो हमें पता चलता है वह और कोई नहीं जैनिफर था जो कि उस लड़के को मार डालती है ताकि वह उसकी माख से बदला ले सके और जब फ्रैंक घर में बापस आती है तो उसे जैनिफर कहीं नहीं मिलता तब है उसे बेस्मेंट से कुचावा जाती है इसलिए ओ अंदर जाती है जहां ओ देखता है कि जैनिफर उस लड़के की मास खा रहे थे ये देखकर ओ काफी हैरन हो जाती है और फैसला करती है कि ओ जैनिफर को मार डालेगा अब ओ जैनिफर को बांद कर जंगल के उड़ ले जाती है और जब वो उसे मारने वाला होता है तो वो ही पर एक हंटर होता है जो उसे देख लेता है उस हंटर को लगता है कि फ्रैंक उस लड़की के उपर अत्याचर कर रहा था इसलिए फ्रैंक को सूट कर देता है तभी वो हंटर अकर जैनिफर को देखता है तब ही फ्रैंक उड़ती है और जैनिफर बता कर मर जाती है जैसे शुरबाद में वो बुढ़े आदमी फ्रैंक को बताया था अब यहांटर जैनिफर को चहरे दे कर पहले तो डर गई थे और जब जैनिफर उस आदमी के हाथ पर हाथ रखती है तब ही मानों कि वो आदमी पज़स हो जाती है और इसी की साथ एक कहानिया ही पर खतम हो जाती है अगर आपको इस मुवी के एक्स्प्रिलेशन पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैलेट को सस्क्राइब जरू कर देना